हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? उम्मीद करता हूँ आज तो कम से कम आप बेटर महसूस कर रहे होंगे, क्योंकि पैंतीस हज़ार डॉलर से ज़्यादातर लोग यही सोच रहे थे कि क्रैश करेगा, क्रैश करेगा, लेकिन हम लगातार आपसे यही बोल रहे थे कि माहौल बन रहा है और टेक्निकल्स को सीखोगे तो आपको एक आइडिया लगेगा क्यों cryptocurrency मार्केट और bitcoin की चाल हमें पॉजिटिव देखने को मिल रही है। तो यहाँ पर आज भी मेरे पास में आपके लिए एक चार्ट है जो मैंने पहले भी आपके साथ में शेयर किया था और one of the strong chart निकल के आया और हिस्ट्री के अंदर भी देखते हैं bitcoin की, अगर हम 2018, 2020, 2021 की बात करते हैं, काफ़ी कुछ हद तक सिमिलर था और आज भी ये बहुत अच्छे से काम कर रहा है और ऐसा लग रहा है कि उसी चार्ट को जो है bitcoin का प्राइस हम अभी कॉपी कर रहा है। तो यहाँ पर अगर देखते हैं तो ऐसा लगता है कि यहाँ पर bitcoin की जो राह है वो काफ़ी आसान लगती है कि हम 45 से पचास हज़ार डॉलर देखें। और एक सवाल जो लोग कहते हैं कि bitcoin को एक झटका लगना चाहिए और हर कोई सोच रहा था कि पैंतीस हज़ार से ये पच्चीस हज़ार, तीस हज़ार डॉलर आएगा, ऐसा नहीं लगता है। और कहाँ पर शॉर्ट टर्म में bitcoin के टारगेट हो सकते हैं और यहाँ पर झटका लगेगा तो कब लग सकता है, उसके बारे में मैं इस वीडियो के अंदर बात करूंगा और कहां से आके कहां आ सकता है वो चार्ट भी हमें एक आइडिया देता है। लेकिन एक जो कहते हैं ना कि टेक्निकल्स को सीखो, उनसे हमें एक एज मिलता है। अगर किसी को कुछ नहीं पता, क्योंकि हर कोई जो डरा हुआ था वो पैंतीस से तीस हज़ार का वेट कर रहा था, लेकिन अगर कोई टेक्निकली फॉलो करता है, चार्ट्स को समझता है, तो उसको एक एज मिलती है और वो एक आइडिया लगा सकता है कि हाँ, ये bitcoin के प्राइस के अंदर कुछ मोमेंटम आ रही है, वो क्यों आ रही है। एक न्यूज़ फैक्टर, एक माहौल, एक अलग बात है। इसलिए कहते हैं टेक्निकल्स पे फोकस करो, चार्ट्स को सीखो। मुझे पता है साल में दो चार दिन ऐसे होते हैं जब कोई चार्ट, कोई टेक्निकल काम नहीं आता, लेकिन अगर आप देखोगे तीन सौ पैंसठ दिन के अंदर तीन सौ पचास दिन आपको वो एक अच्छी तरीके से काम करता दिखता है और पंद्रह दिन बुरे हो सकते हैं, तो उसके लिए हमें हमेशा तैयार रहना चाहिए। तो bitcoin के बारे में बात करूंगा, शॉर्ट टर्म के में क्या लगता है वो बात करूंगा, क्या हम चालीस हज़ार डॉलर जो लग रहा था almost thirty nine thousand seven hundred dollar bitcoin चला गया, वो क्यों गया है उसको समझने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पर चालीस हज़ार डॉलर क्या रेजिस्टेंस है या आगे का रेजिस्टेंस बयालीस हज़ार पाँच सौ डॉलर है, उसको समझने की कोशिश करेंगे।
और यहाँ पर एक कॉइन के बारे में मैं खास बात करूँगा, वो है Doge coin, क्योंकि बहुत शांत लग रहा है, धीरे धीरे चीज़ें उसके अंदर डेवलप हो रही हैं और जिस हिसाब से हलचल लग रही है डॉज के अंदर, ऐसा लगता है कि यहाँ पर एक सरप्राइज हो सकते हो और यहाँ पर एक वो कहते हैं ना शांति सी है एक तूफान आने से पहले, वो क्यों है उसके बारे में बात करूँगा और टेक्निकली क्या लगता है वो भी आपको समझाने की मैं कोशिश करूँगा। तो दोस्तों बहुत कुछ है आज की वीडियो के अंदर और एक बड़ा सवाल जो cryptocurrency है, क्या cryptocurrency जो है यहाँ पर bitcoin बढ़ रहा है, cryptocurrency जो दूसरे ऑल्ट कॉइन्स हैं, cryptocurrency के अलावा bitcoin के अलावा जो कॉइन्स हैं, क्या वो बढ़ेंगे और क्या सिनारियो चल रहा है उसको मैं समझाने और समझने की भी कोशिश करूँगा, क्योंकि cryptocurrency मार्केट हमेशा कुछ ना कुछ नया लाती है। और हम अच्छी बात क्या है, जैसे आप सीखते हो हम भी कोशिश करते हैं कुछ नया आए उसको सीखें और आपके साथ शेयर करें। अगर आपको लगता है कि हमारे कंटेंट आपको समझ में आता है, अच्छा लगता है, तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर छः महीने पहले भी मैंने एक आपके साथ चार्ट शेयर किया था, वो था वेक ऑफ मेथड या वेक ऑफ एक्यूमुलेशन मेथड, जब bitcoin बॉटम पे था, ठीक है। उसके बाद में मैंने ऑलमोस्ट दो महीने पहले भी शेयर किया था जब bitcoin तीस हज़ार डॉलर को रीटेस्ट कर रहा था। अभी तक तो ये सटीक बैठा है, सही बैठा है, और अभी ऐस, अब क्या लगता है उसको समझिएगा। और जिस हिसाब से मोमेंटम आ रही है, ऐसा लग रहा है ये चाल बहुत अच्छी चल रहा है। अगर इस चार्ट की बात करते हैं, इसका नाम है Wyckoff accumulation breakout and markup method. अगर हम मार्कअप की बात करते हैं, हम उस स्टेज पे हैं, यहाँ नहीं कि ध्यान रखिएगा, पूरा का पूरा चार्ट समझाने की कोशिश करता हूं आपको। जब bitcoin ने टॉप से बॉटम बनाया, उस टाइम पे एक एक्यूमुलेशन फेज के अंदर आया और आप देखते हो उसके बाद जब इसने ब्रेकआउट किया, फिर ये थ्रो बैक उसी ब्रेकआउट करने के बाद एक रेजिस्टेंस को इसने फेस किया, फिर ये नीचे आया जैसे भी आपको चार्ट में दिख रहा है। और जो इसके लिए जो आप कह लीजिए शुरुआत में रेजिस्टेंस था वो इसके लिए सपोर्ट निकल के आया, जो कि लगभग पच्चीस हज़ार डॉलर के आसपास था। वहाँ पे इसने दोबारा रिटेस्ट किया, फिर इसने तीस हज़ार डॉलर को टेस्ट किया और तीस हज़ार डॉलर के बाद अभी अगर देखते हो मार्कअप लेवल पे बार बार इसको सपोर्ट मिल रही है और ये जो ग्रीन डॉट डॉट लाइन दिख रही है उसको आप फोकस कीजिएगा। और आप देखो यही चीज़ हमने आपको शेयर की थी कि यहाँ पर ये एक्यूमुलेशन, देखो दो तरीके, दो फेज़ होते हैं एक्यूमुलेशन के। एक होता है जब बॉटम के पास लगातार एक्यूमुलेशन होती है और फिर दूसरा फेज होता है, हर कोई सोच रहा था तीस से पैंतीस हज़ार डॉलर के बीच में क्यों घूम रहा है, वो री एक्यूमुलेशन फेज था एक ब्रेकआउट दिखाने के बाद में। और उसके बाद अगर अभी देखते हैं, इस चार्ट को भी फोकस करते हैं, तो कहीं ना कहीं bitcoin ऐसा लगता है इस चीज़ को यहाँ पे फॉलो करता दिख रहा है। और अगर इस हिसाब से देखते हैं, चार्ट को समझते हैं तो क्या निकल के आता है। अगर इस हिसाब से चाल चलती है तो ऐसा लगता है यहाँ पर बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि आपने बोला था एक हज़-, एक लाख डॉलर जा सकता है, सत्तर हज़ार डॉलर जा सकता है दो तीन वीडियो के अंदर। दोस्तों, वो जो डाटा को कैलकुलेट करके, टेक्निकल्स को सीख के, एनालाइज करके क्या फाइंडिंग निकली है, वो मैंने आपको प्रोजेक्शन बताने की कोशिश की थी। अब ऐसा नहीं है होगा कि नहीं होगा, हम नहीं कह सकते, लेकिन यहाँ पर वो बताने का मकसद ये था कि हिस्टोरिकली ऐसे डाटा ने ऐसे ऐसे कैलकुलेशन की है और उसकी पॉसिबिलिटी इस हिसाब से बनी है। तो यहाँ पे हमें हर चीज़ देख के चलनी पड़ती है। और आज की अगर इस चार्ट के हिसाब से देखते हैं तो क्या कैलकुलेशन आती है उसको समझिएगा। हाल्विंग से पहले जो है bitcoin कम से कम पैंतालीस, और मैंने हमेशा ये ऑब्जर्व किया है और आपको ये बताया भी है, हमारी क्या ऑब्जर्वेशन है, फाइंडिंग्स क्या है, उसमें क्या दिखता है। अब हमारी जो ऑब्जर्वेशन और चार्ट क्या कहता है उसको समझिएगा। चार्ट के हिसाब से देखते हैं तो लगभग पैंतालीस से पचास हज़ार डॉलर bitcoin का प्राइस हाल्विंग से पहले जाना चाहिए, और अगर वहाँ रिजेक्ट होके फिर जो आप कह रहे थे ना करेक्ट करना चाहिए, कब करेक्शन आएगी, करेक्ट करके ये पैंतीस से चालीस हज़ार डॉलर के बीच में आना चाहिए और वो करेक्शन लेवल होना चाहिए। और ये हमने एक वीडियो के नहीं, कम से कम जब भी वीडियो बनाई है, बहुत कम से कम दसियों वीडियो के अंदर ये बात बोली है कि ऐसे। अब बहुत सारे लोग पैंतीस से पच्चीस की वेट कर रहे थे, वो तो अब लगता नहीं दिख रहा है, लेकिन हाँ संभावनाएं बढ़ गई हैं। अगर कुछ गलत न्यूज़ नहीं आती है तो यहाँ पे आपको पैंतालीस से पचास हज़ार डॉलर के बीच में bitcoin का प्राइस जाके वहाँ पे एक माहौल बना के फिर यहाँ पर आपको करेक्ट होता दिखे और पैंतीस से चालीस हज़ार डॉलर के बीच में आए तो शायद हाल्विंग से पहले आपको एक अपॉर्चुनिटी तब मिल जाए। ये पॉसिबिलिटी के लिए हम जो है सोच रहे हैं, हमारी भी ऑब्जर्वेशन और ये जो चार्ट कहता है वो भी कहीं ना कहीं उसी तरफ इशारा करता है। आपको क्या लगता है, क्या यहाँ चालीस हज़ार से करेक्ट करेगा? क्योंकि बहुत सारे लोग तो पैंतीस हज़ार से भी बोल रहे थे, बहुत सारे लोग तो बीस हज़ार से भी बोल रहे थे, बहुत लोग पच्चीस हज़ार से भी बोल रहे थे। लेकिन चीज़ों को सीखोगे नहीं, भेड़ चाल में फंसोगे। अब हल्का सा हज़ार दो हज़ार डॉलर नीचे ही आते ही हर कोई बोलने लगेगा तीस हज़ार डॉलर हो जाएगा। अब इस चीज़ को देख लो, डिसाइड कर लो, या भैया जो चार्ट्स कहते हैं या जो माहौल बन रहा है और जो हम बोलते हैं पर्दे के पीछे खेल चल रहा है, आपको पच्चीस से तीस हज़ार डॉलर कब गया, पैंतीस हज़ार डॉलर कब गया पता नहीं चला, और अब तीस पैंतीस हज़ार से चालीस हज़ार डॉलर चला गया, आपको पता चला। यही तो खेल है और यही को यही चीज़ आपको समझने की कोशिश करनी है। आपको मेरी बात समझ में तो आ रही है ना? अगर आपको मेरी बात समझ में आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए और लोगों तक पहुंचाइए, ताकि वो भी समझ पाएँ कि एक्चुअल में मार्केट के अंदर जो हम सोचते हैं, आम आदमी जो सोचता है उसके हिसाब से मार्केट नहीं चलती, मार्केट चलती है जो पर्दे के पीछे बड़े लोग खेल करते हैं।
दोस्तों Doge coin के बारे में मैं बात करूंगा, लेकिन उससे पहले शॉर्ट टर्म में bitcoin को यहाँ पे चालीस हज़ार पे टेक्निकली और साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस है, वो क्यों है? अगर आप देखोगे bitcoin एक चैनल के अंदर ट्रेड कर रहा है जब से पैंतीस तैंतीस हज़ार डॉलर के जो इसने एक बार पंप लिया था तीस हज़ार डॉलर से, जैसे कि आपको दिख रहा है। फिबोनाची की रेशियो जैसे हम उम्मीद कर रहे थे छत्तीस हज़ार डॉलर पे जो है zero point three eight two, वो इसके लिए सपोर्ट निकल के आ रही है और बहुत वीडियो के अंदर हमने आपको रटवा दिया होगा। और आप देखो क्योंकि टेक्निकली बहुत इंपॉर्टेंट मंथली क्लोजिंग भी वहाँ हुई, दिसंबर का डाटा भी वही इशारा करता है और फिबोनाची की रेशियो के ऊपर वीकली, मंथली और डेली क्लोजिंग होना एक बहुत बुलिश सिग्नल यहाँ पे माना जाता है। अगर इस चैनल के टॉप को देखते हैं तो ट्रेंड लाइन की बात करते हैं, टॉप की बात करते हैं, तो वो एक रेजिस्टेंस है जो लगभग चालीस हज़ार डॉलर आता है। तो यहाँ पर हो सकता है चालीस हज़ार डॉलर पे रिजेक्ट करके ये अड़तीस हज़ार डॉलर तक करेक्ट करे, इस चैनल के अंदर एक ट्रेड करे। अगर ये इस चैनल को ब्रेकआउट करता है और हमारे हिसाब से फिबोनाची की जो रेशियो है 0.5, वो एक टेक्निकल रेजिस्टेंस है, वो लगभग आती है बयालीस हज़ार पाँच सौ डॉलर। अगर उसके ऊपर जाता है तो ये जैसा हम उम्मीद कर रहे हैं, क्योंकि इंटरेस्टिंगली ये जो रेशियोज होती हैं वो एक रेजिस्टेंस का काम करती हैं, तो फिर ये अड़तालीस हज़ार डॉलर लगता दिख सकता है। और जो हमारी रेंज में जो चार्ट भी कहता है, जो हमारी ऑब्जर्वेशन भी है, और कहीं ना कहीं ये भी इसी तरफ इशारा दे रही है। टेक्निकली शॉर्ट टर्म में इस टाइम पे छत्तीस हज़ार डॉलर सपोर्ट है और अगर आप देखते हो चैनल की सपोर्ट लगभग सैंतीस हज़ार से अड़तीस हज़ार डॉलर के बीच में यहाँ मिलती है। तो इन चीज़ों को आपने ध्यान रखना है। यहाँ पर Doge coin के बारे में बताने से पहले एक और सवाल जो आता है कि bitcoin भी बढ़ता दिख रहा है हमें, ऑल्ट कॉइन्स तो बढ़ते दिख नहीं रहे हैं। तो भैया आपको समझना पड़ेगा, सबसे पहले तो पाँच बिलियन डॉलर की जो है थेटर यूएसडीटी जो है इशू किए गए, एक तरह से कहीं ना कहीं नया पैसा यहाँ पे आता दिख रहा है। इंस्टीट्यूशंस का इंटरेस्ट और बहुत सारी चीज़ें जो हो रही हैं bitcoin ईटीएफ को लेकर और संभावनाएं बढ़ गई हैं। सिक्योरिटी एक्सचेंज कमीशन ने भी अपने जो है ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर डॉक्यूमेंट के अंदर बताया है कि हो सकता है हमें फर्स्ट या सेकंड वीक में bitcoin का ईटीएफ जनवरी के अंदर आता दिखे। माहौल पूरा बना हुआ है और इसी वजह से हमें लगातार ये हाइप होते bitcoin के प्राइस के अंदर देखने को मिल रही है। हाइप, टेक्निकली सारी चीज़ें इस टाइम पे अच्छी लग रही हैं bitcoin को लेके। और हमें पता है जब माहौल बनता है तो फिर जब bitcoin, आपको याद होगा जब माहौल बना था पिछली बार साढ़े तीन हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार और ऐसे फिर, फिर आप देखोगे फिर कब ये सत्तर हज़ार डॉलर चला गया पता नहीं चला था। तो ऐसे ही माहौल यहाँ पे बन रहा है।
यहाँ पर नई मनी अभी इस टाइम पे bitcoin के अंदर आ रही है। और अगर आपको पता होगा ऑल्ट कॉइन की या ऑल्ट सीजन की बात करते हैं, जैसे ही bitcoin स्टेबल होगा और जैसे ही bitcoin या एक लेवल पे आके, जैसे आपने देखा ना पैंतीस हज़ार डॉलर के आसपास स्टेबल होने के बाद हमने ऑल्ट कॉइन्स के अंदर थोड़ी ग्रोथ देखी, बीस पच्चीस पचास परसेंट की सही। ऐसे ही अगर ये चालीस हज़ार डॉलर के ऊपर जाके स्टेबल होता है या यहाँ पे भी स्टेबल होता है, तो जैसे ये थोड़ा स्टेबल होगा, क्योंकि इस टाइम पे bitcoin का अगर आप देखते हो, अगर bitcoin की डोमिनेंस की बात करते हैं तो इस टाइम पे वो बढ़ रही है। जैसे ही थोड़ा स्टेबल होगा, थोड़ा सा ब्रीथ आउट करेगा, क्योंकि आर एस आई इस टाइम पे बारह आर के चार्ट के अंदर ओवरसोल्ड दिख रही है, लेकिन अभी भी यहाँ पर गुंजाइश है। जैसे ही ब्रीथ आउट करेगी आर एस आई, bitcoin थोड़ा सा स्टेबल होता दिखेगा, तो ये ऑल्ट कॉइन्स आपको ग्रो करते दिखेंगे। तो अगर आपने हमारी दिसंबर की लिस्ट नहीं देखी है कॉइन्स की, बहुत इंटरेस्टिंग कॉइन है, ज़्यादातर रिस्की कॉइन नहीं है, उनको देख लीजिएगा, पूरे चांसेस हैं वो आपको एक अच्छा रिटर्न यहाँ दे के चले जाएं। तो ध्यान रखिएगा, पार्ट टू ऑल सीजन की बात करते हैं तो bitcoin के अंदर सबसे पहले पैसा आता है, फिर इथीरियम हमें पंप होता दिखता है, इथीरियम के बाद में जो लार्ज कैप कॉइन्स हैं उनके अंदर हमें माहौल बनता दिखता है, और फिर हर कोई आपको फटता दिखता है कॉइन। तो ध्यान रखिएगा, हाल्विंग से पहले जहां इतना झेल लिया, उम्मीद पूरी है कि यहां से अगर bitcoin स्टेबल होता है और इथीरियम के अंदर हमें जो जैसे स्पाइक होती दिख रही है, इथीरियम के ईटीएफ की बात भी होने लगी है, एप्लीकेशन डाली है बड़े-बड़े जो फंड हाउसेज हैं, तो पूरे चांसेस हैं यहाँ पे और जो है लार्ज कैप और फिर जितने भी कॉइन जो अगर आप होल्ड करते हो जिसके अंदर अभी तक आपको कुछ देखने को नहीं मिला है, वो भी फटते देखेंगे और उसकी संभावनाएं यहाँ पूरी की पूरी हैं। और अगर बात करते हैं यहाँ पर Doge coin को लेके, देखो ज़्यादातर Elon Musk ने माहौल बनाया था और Doge coin का प्राइस कहाँ पहुँच गया था हमें भली बात ही पता है। लेकिन यहाँ पे जो इंटरेस्टिंग बात है, जो समझने की बात है कि last time Doge coin Tesla ने जब एक्सेप्ट करना शुरू किया था, एक माहौल बनना शुरू हुआ था और लगातार Doge coin को लेके Elon Musk के ट्वीट आए थे। अगर आप रिसेंटली मंथ में देखोगे तो कुछ खास ऐसी कुछ नई न्यूज़ निकल के आई है। एक टाइम तो उन्होंने Doge coin का लोगो ट्विटर पे या एक्स पे डाल दिया था। तो सोचो अभी तक ऐसा कुछ नहीं है, तो शांति इतनी है और ऐसा लगता है कहीं ना कहीं एक्यूमुलेशन हो रही है। लेकिन जो बड़ी न्यूज़ है, Elon Musk की बात करें, टेस्ला की बात करते हैं, उनका एक साइबर ट्रक उन्होंने लॉन्च किया है और अगर उनकी वेबसाइट पे देखते हैं तो कोडिंग के अंदर Doge coin बहुत बार मेंशन किया गया और ऐसा लगता है पेमेंट के अंदर खासकर लगता है कि हो सकता है साइबर ट्रक खरीदने के लिए Doge coin को वो एज अ पेमेंट इंटीग्रेट करने वाले हैं या कर सकते हैं। और अगर ऐसा होता है तो आपको एकदम से स्पाइक देखने को मिल सकता है Doge coin के अंदर। इसीलिए अगर आपको यहाँ पर नहीं मिल रहा है Doge coin तो आह, अगर थोड़ा सा रिस्क ले सको, देखो पाँच दस परसेंट नीचे यहाँ से जाने की गुंजाइश है, लेकिन अगर आप दो पार्ट के अंदर बाइंग करो, क्योंकि हमने ऑलरेडी बोला था कि भैया ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सिक्स डॉलर से नीचे मिले तो आप एंट्री ले लो। अभी भी आप देखते हो तो मैं उम्मीद करता हूँ बीस से तीस परसेंट के रिटर्न में होंगे। लेकिन यहाँ पे इसको एक रेजिस्टेंस है जो कि zero point zero eight eight dollar के आसपास है, तो यहाँ पे नहीं बनती है, लेकिन हाँ ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट के आसपास आ जाए, रिस्की है, एंट्री बनाई जा सकती है, लेकिन बेस्ट एंट्री देख रहे हो तो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन डॉलर के आसपास यहाँ बनती है। Doge coin के अंदर गोल्डन क्रॉस भी हमें देखने को मिला था, लेकिन इंटरेस्टिंगली अगर हम चार्ट को देखते हैं तो ये एक रेजिस्टेंस है ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो एट एट, लेकिन अगर यहाँ से पार जाता है तो हमें ज़ीरो पॉइंट वन डॉलर से लेके अगर न्यूज़ आती है तो हो सकता है यहाँ से आपको हंड्रेड टू टू हंड्रेड परसेंट रिटर्न दे, देखने को मिले, और ये ज़ीरो पॉइंट वन टू से लेके ज़ीरो पॉइंट टू डॉलर्स तक भी आपको देके जा सकता है। लेकिन सारी संभावनाएं हैं कि अगर ये न्यूज़ एक्चुअल में जो कोड निकल के आ रहा है वेबसाइट के ऊपर पेमेंट इंटीग्रेट कर सकते हैं, अगर ये एक्चुअल में होता है। आपको क्या लगता है, क्या Elon Musk ऐसी कोई खुराफात कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं? कमेंट में ज़रूर बताइए। और अगर आपको, आपको क्या लगता है, क्या हमें bitcoin जैसे स्टेबल होगा, ऑल्ट कॉइन्स ग्रोथ करते दिखेंगे, नहीं दिखेंगे, उसके बारे में बताइए। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ हर बार की तरह आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, समझ में आता है, तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। अभी के लिए विदा लेता हूँ। खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए, कमाते रहिए। आपका दोस्त पंकज। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।